गुद्मॉरेंग इस्ट्रेंग्स, मैं आप लोग को मैंस में, क्लास्फाइल को मैंस में, चैप्टर 11, टाइमस एंड टेंप्रेचर लिए, एक्सरसाइज 11 का पहला चैप्टर जो है, 11-1, उसमें आप लोग चैप्टर लोग के स्टोशन को देंगे, और सब्सक्राइब को, बच्चों, आप लोग जानते हो, की एक घंते में 60 मिलट होते हैं, रहा, 1 आवर, एकोल टू, 60 मिलिट्स, ठीक है, और, एक दिन में, 1 पेव, एकोल टू, 24 आवर्स, ठीक है, होते हैं, आप लोग जानते हो, की, एक, वन, विन, हना, इकोल टू, 7 विक्स, ठीक है, और, एक साल में, यह जानते हो, एकोल टू, 52 विक्स, 52 विक्स होते हैं, वन यह जानते हैं, 365 अथवा, 366 दिन होता है, 366 दिन कम होते हैं, जब, लीपियर होता है, क्यानि, वह महीं, उस साल का परवरी का महीनत है, वह उन किस दिन होता है, ठीक है, और, कौन सा साल, जो है, लीपियर है, उसको पता करने के लिए, यह, डिवाइड़ वाइड फो, ठीक है, जो साल दिया हुआ है, जो साल चल रहा है, वह आपको पता करना है, कि आने वाला साल, या जो साल में आप है, यानि, जो साल चल रहा है, उसको हम लोग कैसे पता करेगी, क्यों दिवाइड कर दीजिए, यदि वह पूरी तरह से दिवाइड प्रयता है, तो वह साल जो है, लीपियर प्रयता है, ठीक है, अब आते हैं, एक और बात, जो आप ल साथ सेकेंड होते हैं, साथ सेकेंड होते हैं, ठीक है, तो पैंस के लिए आपको इन चीजों को जो है, हमेशा याद रखना होगा, कि एक घंटे में साथ मिनट होते हैं, और एक मिनट में साथ सेकेंड होते हैं, एक दिन में 24 गंटे होते हैं, एक सब्ता में साथ दिन होते ह और एक साल वे 350 अफ़ा 366 दिन होता है और 366 दिन जो है वह लिपिये कर लाती है यानि इस साल का फ़र्गरी का महिना जो है 29 दिन का होता है ठीक है इस तरह से जो है आप एकसरसाइज 11a में जो गी प्रॉब्लम है उसको इसके माध्यम से आप सौल कर सकते हैं ठीक है इसमें दिया हुआ है कंवर्ड का स्क्राइब आपका टेस 11a का 1 का यह नंबर कि 10 टेस इंटू आप यानि 10 दिन को जो है वह घंटों में बतलना है तो आप जानते हैं कि एक दिन में 24 घंटे होते हैं तो 10 दिन में कितने होंगे 10 गुने 24 यानि 240 घंटे हो जाएंगे ठीक है इस तरह से जो है आप कोश्चन नमर बनाएं दूसरा है कोश्चन इसी में कंवर्ड आवर्स इंटू देस ठीक है मिनट इंटू आवर्स तो पहला कोश्चन है और क्या आवर्स एया है इस 96 आवर इंटीफू आवर इन्टीफू आप तो we know वार्स इक टों लोगकोश्चन इसगए मुम्दई देञए जाए इंटीफू जाए है। तो 24 250 आज अ ट्वू ओ जाए deserved 25 जाए है। ठीक है। आप जो नहीं उसको बारी-बारे-दो से भी एक दोनों को उपर नीचे, भाग देकर काट सकते हैं, इस तरह से भी काट सकते हैं, या राइटी या ठीड आता है, तो आप डाइटी भी कर सकते हैं। इससे यह पता चल ला है कि छी आनवे घंटे में चार दिन होते हैं ठीक है? चार दिन होते हैं फिर आते हैं कोश्चन नमर 3 में दिया हुआ मनिस टेक्स 12 मिनिट्स टू टेक अब बात 60 मिनिट्स पोर देक्पास्ट और 20 मिनिट्स टू रिची स्कूर्ट गंटों पता हैं तो बच्चों क्या है कि इन नमर कुश्चन में बोला है कि 12 में कोवा नाने में 16 मिनट्स टू है वा नास्ते में और 20 मिनट्स टू है वहां लगा रहा है पर इस्कूल पहुंचले ठीक है इसको गंटे में बता नाया इस सभी को जो है एड कर लेते हैं 6 और 2, 8, 2, 1, 3, 3 लगा 4, यानि 48 मिनेट्स जो है आपका यह कम्प्लीट करता है, अब जो है, what is the total time spent in hours, तो इसको घंटो में जो है दर्साना है, इसको घंटो में क्या दर्साना है, इसको घंटो में क्या दर्साना है, 48 मिनेट्स ही हो जाए है, तो इसको हम लेख सकते हैं कि 48 मिनेट्स जो है, तो इसको घंटो में competency मिनेट्स होते हैं, तो इसको डिवाइड कर देंगे ठीक है तो इसको जो है इसको हम लोग 6 से भी डिवाइड कर सकते हैं इसको हम लोग क्या करेंगे दिवाइड कर देंगे तो नहीं करेंगा तो जीरो फिर जो है देसम्मों करेंगे तो जीरो आएगा तो एक टैंक्स जो है यहां क्या लेगा 40 टीक है तो इसको लिख सकते हैं 0.8 hours टीक है इस तरह से जो है कोर्शन नमर 3 आपका कंप्रेट होता है दूसरा कोर्शन आगे है कोर्शन नमर 4 और जबने टेक्स इदर 2 देस and 3 आवर्स अब जो है दो देन और तीन घाटो में पहले जो देन है उसको कभड कर लेंगे घांटो में आप कोश्चन आप 4 तो, question about which is correct, 2 दिन को हम लोग गंटों में तब्दिल कर लेंगे, लेंगे लेंगे, यह हो जाएगा, 48 hours, हना, और 3 hours जो है, और उसमें दिया होगा, इसको add कर लेंगे, जाएगा 51 hours, यह हो गया, गंटों में और इसको बोला है, कि इसको जो है, मिनेट से बदलना है, तो इसको 60 से multiply कर देंगे, 60 से multiply कर देंगे, तो, यह अगर 360 मिनेट्स, हाँ, इसका जो है, multiply कर देंगे 51, multiply कर 60, तो इसका answer होगा, 3060 मिनेट्स, तीर हजान, 60 मिनेट्स, तो भी अच्छो, अगर आख कोश्या, कोश्या नमर्पाइप, इसमे दिया होगा है, कपपन दान अधिस्यांस ओ 100 मिनेट्र, in 24 सेकेंड, हाँ मैनी मिनेट्स, तो इसको बोला है, कि कपपन दान अधिस्यांस, 100 मिनेट्र, in 24 सेकेंड, मैन तो इसमेंटो हाँ मैन आख कैसे आघे, कि के कुश्या नमर्पाइप ने, जो अच्छो इसमेट्र, सूनेट्र औरष इसमेट कपना है, सूने मिनेट्स में 100 मिनेत्र कंhrता हो, इसको मिनट्स में दर आना है, so 24 divided by 60, because we know that 1 meter equal to 60 seconds, so 24 minutes divided by 60 हो जाएगा, याई राग 2 by 5, इसको यदी हम लोग डेसिमल में भी लाना चाहे, याई राग 0.4 minutes, ठीक है अच्छो, next चैनल पर लोग चालते है, जो खी है, 11B, 11B में आपको अच्छी तरह से 11B को समझना हुआ, क्योंकि यह time, जो है, पूसता है, starting, finishing, taking, यह तीन सब खीशनिया आपको याद रखना है, कि जो समय सुरू होता है, वो कब खतम होता है, वो कितना समय देता है, शुरू से जब खतम होता है, तब, ठीक है, 11B में है, कि first question calculate the finishing time, यानि, finishing time जो है, आपको बताना है, the hour starting time, 9, 10 a.m. और time taken, जो है, 6 hour, 10 minutes जो है, तो इसका calculation होगा, कि, जो है, finishing time जो है, इसका परूरा क्या है, starting time, and now, starting time and time taken, time taken equal to finishing time, होता है, ठीक है, तो, आप जड़े है, तो, आप जड़े है, starting time आपकर कितना, 9, 10 a.m., आपको यह भी ध्यान देना है, कि a.m. है, पी.m. और इसमें, जो है, 6 घंटे, हैना, और 10 minutes जो है, इसमें जोड़े है, ठीक है, इसमें a.m. पी.m. कुछ ने को दिया हुआ है, इसको जोड़े, यह होजाए, आपको जो है, एक और चीज़ बता दे, घरी में, बारक, ए, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और 11 के लिए अलावा, आप जो है, जो है, जो है, जो है, इसको जो है, इसको आप जैसे हमको जाते हैं कि एक को 13 minutes, दो को 14 minutes, तीम को 15 minutes, चार को 16, आज को 17, और 6 को 18, साथ को 19, आठ को 20, नो को 21, बंस को 22, एक यारा को 30, और 12 को 24 या जीरो भी देखे हम लोग 10 साथे हैं, तो इसमें देख रहे हो, कि यह 9 गंटा 10 minutes जो है, वह एम था, उसमें 6 गंटा 10 minutes जोड़ने के बाद 15 गंटा 20 minutes होगा, तो 15 गंटा जो है, कितने का, तीन बजे, या एम से क्या होगा, पीर का, क्यानि इसका आंसर हो जागा, तीन बजे के 20 minutes पीर, ठीक है, यह पर बड़ जाएगा, एम से, पीर में इस सभी बाद को जो है, आपको ध्यान रखना है, और या ख्लॉप को भी ध्यान रखना है, इस इस क्लॉप के अपसार भी जाहे है, आपका exercise रखना होगा, प्रोशन नमार टू, प्रोशन नमार टू में जाहे है, इसमें या भी दिया हुआ है, कि आपको निकालना क्या है, calculate the starting time, तो starting time निकालने के लिए जी फॉर्मूला होता है, वहा फॉर्मूला क्या होता है, कि finishing time minus, starting time करेंगे, तो हो जाएगा time taken, कितना समझ दिया गया है, ठीक है, और finishing time minus time taken, जब करेंगे, तो starting time निके लिए, यानि starting time equal to हो जाएगा finishing time minus time taken, जब करेंगे, और time taken लिए जी निकालना हो, जब करेंगे, जब करेंगे, जब करेंगे, जब करेंगे है ठीक है ठीक है तो एक्सरसाइज 11 बीमी कोश्चन नुमार 3 तक आप लोग आसाने से निकाल सकते हैं ठीक है कोश्चन नुमार 4 जो है हम आपको समझाते हैं आपको ध्यान से सुनेंगे आप सुनीता टेक्स 10 आवर्स 45 मिनिट्स तो ड्राइब फ्रॉम हैदरावाद टो बैंगलूर इफ सी स्टार्ट एट 5 तेंग एम और अट वाट ताइम डर्स सी रिच वो लाया कि सुनीता को हैदरावाद से बैंगलूर जाने में 10 गृंटे 45 मिनिट्स समय लगता है यदि वह पांच बच के 10 मिनिट में सुबह में चल चल्णी है है थो गर्याओ बैंगरूर की तना वजय पहुंचेगे यानि इसमें क्या दिया हुए है इसमें किस्टार्टिंग स्टार्टिंग ताइम दिया हुए और इसका टैंनाते दिया निकलना क्या है फिनीसिंग थिक है बिच्शन नम्मर taką में giving आ ज्क्ते बचलों कोशन नमर 4 में क्या है कि फिर्सिंग टाइम इकाले के लिए क्या करेंगे इस्टार्टिंम टाइम क्या है 5 10 a.m. एक और फिर्सिंग टाइम क्या है यानि यह ताइम टेकन कितना है 10 hour 45 minutes इसको add कर लेंगे यह हो जाएगा 15 hours 55 minutes यारी इसको आउरोग लिख सकते है 3 hours 55 p.m. एम से क्या हो जाएगा? p.m. हो जाएगा बहुत यह असार है इसलिए 3 बच के पस्तर मिनिट में जो है महादरावार ते बैकोड पहुंच गए होगी उसी तरह से question number 5 भी है कि ए सार्जन इस्टार्टेट ए ए और ओपरेशन एट एट फर्टी एम एंड़ फिनिस इट एट ट्वल फाइफ पी एम हाव मस्ट टाइम डिटे तो इसमें क्या दिया हुआ है? प्रिटेशन इस्टार्टेशन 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 इसमें से 5 minutes में 30 minutes subtract नहीं होगा तो इसमें से क्या करेंगे 60 minutes इसमें लेंगे तो यह हो जागा 65 minutes कितना हो जागा 65 minutes तो 65 minutes में और यह हो जागा 11 hours 65 में से 30 subtract कर दीज़े तो 5, 3 ठीक है 11 में से 8 subtract कर दीज़े तो जागा 3 यानि 3 hours 35 minutes जो है या hours जो हम नहीं दिख सकते हैं इतनी घंटे जो है वह operation करते में लिया इस तरह से 11 भी जो है आपका खतम हो गया अब चलते हैं 11 C अगला है 11 C ने दिया हो find the starting or ending date not including giving date सबसे पहले बच्चों 11 C का question number 1 का यह जो है आप बहुत हाती समझे ताकि अगला जो है question समझे में जाब solve करने में उसको तक्रिश नहीं हो देखो इसमे time taken दिया हुआ 28 days और time in days जो है वह भी दिया हुआ है 10 जन्वरी अब आपको निकाला है कि वह जो है शुआत कभ किया था यानि starting days जो है आपको निकाला है ठीक है तो इसमें भी किया है कि आप देख रहे हैं कि 10 जन्वरी को जो है इंडिंडेट है और 28 days जो है वह समय ले रहा किक है यह तिन्थ जन्वरी तो वह तो जो है 28 days जो है आप टाइन टेकन है यह तो वह कम जो है सुरूआ किया तो दस में से अब क्या करेंगे बैक वाले जो है मन्थ में चाहेंगे और उसके पूरे मन्थ को हम लोग लें यानि बैक जन्वरी से पहले क्या आता है दिसंबर जो है कितने दिन का होता है 31 दिन का अब 31 दिन में 10 दिन जोड़ेंगे यहां पर क्या हो जाएगा 31 दिन इसको जो है छोड़ देंगे अब 31 में से 28 गटा देंगे 31 में से 28 गटा जिएगा जोड़ा हो जाएगा 30 यानि वह एश्टार्ट किया था इस तरह से जोड़े है आप 11 C का वन नमर कुस्टन जोड़े है आप सौड़ करेंगे ठीक उसी तरह से आप इंदिन डेट ही जोड़े है निकाल सकते है ठीक है अब क्वेश्टन नमर 11 C का 2 का दिखिये दिए वाइन नमर उफ देस इंदिन देट इस शोला अक्टूबर से लेखें 18 डिसम्मर तक जो है कितना दिन होगा इसको पाइंद दर्या तो अक्टूबर किकने धिन का होता है बत्तों एक्टिस दिन का होता है और वोड़ देंगे तो कि को लोइब है कि आपक्तुमर के बाद जो नहीं करें लोबर वह पूरा तीस दिन करेंगे और डिसम्मर की जो आधारा दिन तॉर कि दिसम्मर का थारा दिन तो है कि अठारा दिन कि कि पर आगे है कि 16 दिसंबर से यह लेगा यानि 15 दिन हो होगा आगे 16 तरह से स्टार्ट होगा यानि 16 दिन हो जाएगा यानि अक्टूबर में कितना दिन हो जागा 16 अक्टूबर का 16 दिन होगा और जो है नॉम्बर का 31 दिन होगा अब इसको जोड़िये बंचों ठीक है तो आठ चोड़र के चाहर अशी दे तीन और एक चाहर पांच वहां सुगा यानि क्यों होगा आपको जहां करना है वह 16 अक्टूबर से बोला है 16 अक्टूबर को हमें अटा नहीं सकते उसमें एड करके ही देना यानि 16 अक्टूबर जैसे मान के जोड़ो आपके स्कूल में यादि आपको नोटिस मिलता है कि कल से छुट्टी है यानि मान के जोड़ों जो है 30 जन्वरी से छुट्टी है 29 जन्वरी को आपको नोटिफिकेशन होता है तो उस नोटिस में यह दिया रहता है कि तीस तारिक से मतलब तीस तारिक को हम लोग इंक्ल्यूड करके ही जब आंत में जहां बुले रहती साहां कितना तारिक स्कूल खुल जाएगी यानि पहले जो है शुट्टी को यह टोटल जो है आपको हॉलिडेस कितने मिले वह आपको इस तरह से कंप्रमेंट ठीक उसी तरह से यहां भी नंबर ओफ देस जो है काउंटर में ठीक है यह है कोश्चन नमर टू का आंसर ठीक है अब जो है हम लोग अब चोड़ेवेटी में आपको टंप्रेचर के बारे में समझना है कि टंप्रेचर है हम लोग किसे मापते हैं तो हम जानते हैं वी यू यूज अन्मेर को थार्मो मेंटर का इस्तेमाल तापमान को मापने के लिए हम लोग तो बच्छों आपको बता दे की जीरो डिगरी सेल्सिस के बढ़ावन होता है ठीक है 100 डिगरी सेल्सिस जो होता है वह दो सब बाराइब फेरेन हैट के बढ़ावन होता है उसमें 118 डिगरी जो है अबनों का फेरेन हैट होता है जिसमें टंपरेचर जो है अधिक होती है ठीक है उसमें मनुश्री के मिलतूब हो सकती है ठीक है यदि सेल्सिस में देखना होगा तो आपको उपड़ वाले भाग को देखना होगा इसमें दो तरह से मतलों देखने की दिया रहाता है एक सेल्सियस में एक फेरेन हैं यानि मनुश्री का जो नॉर्मल तापमान होता है सेल्सियस में वह होता है आहएज है सेंद BT के सेल्सियस या जो है हम लोग फेरेन हायट में का है तो नन्टी सेवन होना जो है तापमान समझते हैं मनुष्य का या किसी भी मनुष्य का तेक है तो इस तरह से ऑप को बताना है कि कितने degrees Celsius पे हमारा ताकमा डटेगा बढ़ेगा और हमारा जो कोई जिसे बाइल पाने जब बाइल होता है वह 100 घर इप यदि वह पाने जमता है तो बहुर जो है 0 डिवी से जनता है तुक है इस तरह से आप लोग ऐसर साइजे में डी खुट से सॉल्फ कर लेंगे लिख लेंगे कि किटने वह जंता है कुण कोल्ड है कुण ठंडा है कुण गरम है इस तरह से ठीक है इस तरह से एक्सरसाइज लेवर्ज है आपका खतम हुआ मुझे आसा है कि इस वीडियो के मात्यम से यह चप्टर में आपको सब्सक्राइब हुआ